Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले B.Sc फाइनल का पेपर थर्ड यूनिट सेकंड हमारी चल रही थी, ठीक है। आज का टॉपिक है ecological pyramid, ठीक है। तो ecological pyramid के बारे में हम जो है इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एक्चुअल में होता क्या है ecological pyramid, एक तरीके का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है, ठीक है। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जिसमें हम ये समझते हैं कि किस तरीके से एक ऑर्गेनिज्म दूसरे ऑर्गेनिज्म पे फीड कर रहा है या किस तरीके से एक trophic level से दूसरे trophic level में एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है, ठीक है। तो इसको जब हम ग्राफिकल तरीके से शो करते हैं, इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हम करते हैं, तो उसे हमने कहा ecological pyramid, ठीक है। तो इसकी डेफिनेशन सबसे पहले हम देखेंगे, उसके बाद अलग-अलग तरीके के ecological pyramid हम डिस्कस करेंगे, जिसमें हमें pyramid of energy, pyramid of biomass and pyramid of number जो है डिस्कस करना है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ecological pyramid की एक्चुअल में डेफिनेशन क्या होती है। Ecological pyramid is the graphical representation, क्या है ये? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है किसका? Which tells us about the feeding pattern. Feeding pattern के बारे में हमें बताता है ecological pyramid, ठीक है। Ecological pyramid एक तरीके का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है जो कि हमें, आ, किसके बारे में बताता है? फीडिंग पैटर्न के बता, आ, फीडिंग पैटर्न के बारे में बताता है इन एन ecosystem, ठीक है। एक ecosystem में किस तरीके का फीडिंग पैटर्न है हमें किसके थ्रू पता चलता है? Ecological pyramid के थ्रू चलता है, जो कि क्या है? ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। एक एग्जांपल देके हम समझते हैं। आ, मान लीजिए कोई भी जो food chain होती है स्टार्ट कहाँ से होती है? आ, प्रोड्यूसर से। प्रोड्यूसर मतलब, आ, जो कि ऑटोट्रॉप्स होते हैं, प्लांट आप ले सकते हो, ग्रासेस आप ले सकते हो, ठीक है, एल्गी, ये सब क्या है? ऑटोट्रॉप्स हैं। तो मान लीजिए मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया प्लांट, ठीक है। प्लांट को कौन कंज्यूम कर रहा है? फॉर एग्जांपल डियर, डियर जो है वो कंज्यूम कर रहा है प्लांट को, ठीक है। डियर को भी कंज्यूम कर रहा है मान लीजिए फॉक्स, और फॉक्स को भी जो है कंज्यूम करने वाला कौन है? टाइगर या फिर लॉयन आप ले सकते हो, ठीक है। तो ये एक तरीके की food chain जो है हमने यहाँ पे डिस्कस करी। प्लांट क्या है? प्रोड्यूसर्स, ठीक है, प्रोड्यूसर्स या फिर आप ऑटोट्रॉप्स भी बोल सकते हो। डियर क्या है? प्राइमरी कंज्यूमर, ठीक है। और क्या है? हर्बीवोरस है, मतलब शाकाहारी है। किसको कंज्यूम कर रहा है? प्लांट्स को कंज्यूम कर रहा है, हर्बीवोरस।
क्या है ये? हर्बीवोरस, ठीक है। वहीं पे फोक्स क्या है, किसको कंज्यूम कर रहा है फोक्स? डियर को कंज्यूम कर रहा है। क्या है? carnivores है और साथ ही साथ में सेकेंडरी कंज्यूमर भी है, क्योंकि ये प्राइमरी कंज्यूमर पे जो है कंज्यूम कर रहा है। सेकेंडरी कंज्यूमर है और क्या है? carnivores है, ठीक है, carnivores है। लोइन क्या है? टर्शरी कंज्यूमर, ठीक है, टर्शरी कंज्यूमर है और साथ ही साथ में क्या है? carnivores भी है, क्योंकि किस पे फीड कर रहा है? फोक्स पे फीड कर रहा है, ठीक है। तो ये एक तरीके के food chain हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। अब हमने इसको क्या किया, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन इसका दे दिया, इस तरीके से एक pyramid फॉर्म में इसको बना दिया हमने, ठीक है, इस तरीके से, ठीक है। ये क्या है? ecological pyramid, जिसमें जो बेस होता है वो वाइड होता है और जो पीक होता है वो नैरो होता है। ये क्या है? ecological pyramid, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है कि जो प्लांट से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है डियर में, डियर से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है फोक्स में, फोक्स से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है लोइन में। किस तरह की एनर्जी? फूड एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है। तो ecological pyramid हमें क्या बताता है कि किस तरीके से फीडिंग पैटर्न है इकोसिस्टम में और किस तरीके से एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है एक organism से दूसरे organism में, या आप बोल सकते हो एक trophic level से दूसरे trophic level में। हमने पिछले वीडियो में जो है trophic level डिस्कस किया था कि आ, हर एक बार को जो कि ecological pyramid का जो बार है, ठीक है, एक बार की अगर हम बात करें तो ये क्या है? trophic level. प्रोड्यूसर एक अलग trophic level है, प्राइमरी कंज्यूमर एक अलग trophic level है। तो यहाँ से क्या है, प्रोड्यूसर से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है डियर में, मतलब इस trophic level से जो है ट्रांसफ़र हो रही है एनर्जी यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक तरीके से ecological pyramid हमें ट्रांसफ़र ऑफ एनर्जी के बारे में भी बताता है। किस तरीके से एनर्जी ट्रांसफ़र होता है वो भी हम आगे पढ़ेंगे pyramid ऑफ एनर्जी के अंदर, ये आप साथ साथ में नोट करते जाइए। सबसे पहले जो pyramid हम डिस्कस करने वाले हैं वो है pyramid ऑफ एनर्जी, ठीक है। pyramid ऑफ एनर्जी जो है हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से एनर्जी जो है ट्रांसफ़र हो रही है एक trophic level से दूसरे trophic level में। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इस तरीके से एक एग्जांपल ले लेंगे। सबसे पहले हमने लिखा जो है प्लांट, ठीक है। क्या है प्लांट? प्रोड्यूसर है, एक ऑटोट्रॉफ है, ठीक है। प्लांट से मान लीजिए ट्रांसफ़र हो रही है डियर के पास में या रैबिट के पास में जो है एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, इसको कंज्यूम कर लिया लोयन ने, ठीक है। डियर को भी कंज्यूम करने वाला कौन है? लोयन है, ठीक है। इस तरीके से एक छोटा सा एग्जांपल लेके हम समझ रहे हैं कि किस तरीके से एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है। प्लांट को जो एनर्जी मिल रही है डायरेक्टली मिल रही है सन से, ठीक है, सन से डायरेक्टली जो है एनर्जी ले रहा है प्लांट्स, ठीक है। तो जो अमाउंट है, अमाउंट किसका, एनर्जी का अमाउंट जो है सबसे ज़्यादा किसके पास होगा, प्लांट्स के पास में होगा। प्लांट से एनर्जी ट्रांसफ़र होगी डियर के पास में और डियर से ट्रांसफ़र होगी लॉयन के पास में। एग्जाम्पल के तौर पे हम ले लेते हैं, मान लीजिए प्लांट के पा-, पास में जो एनर्जी है वो है थाउजेंड किलो कैलोरीज, ठीक है, थाउजेंड किलो कैलोरीज। जो एनर्जी ट्रांसफ़र होगी प्लांट से डियर के पास में वो होगी सिर्फ ten percent of what, thousand kilo calories. Thousand kilo calories का टेन परसेंट ही जो है वो नेक्स्ट trophic level में क्या होगा, ट्रांसफ़र होगा, ठीक है। तो थाउजेंड किलो कैलोरी का टेन परसेंट होगा हंड्रेड किलो कैलोरी जो है एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है प्लांट से डियर के पास में, ठीक है। वहीं पे डियर की, डियर से जब लॉयन के पास में एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है, मतलब डियर से नेक्स्ट trophic level में अगर ट्रांसफ़र हो रही है एनर्जी, तो वो होगा इसका टेन परसेंट, मतलब, आ, हंड्रेड किलो कैलोरी का ten percent, ten kilo calorie जो है एनर्जी ट्रांसफ़र होगी लॉयन के पास में, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, प्रोड्यूसर के पास में मैक्सिमम नंबर ऑफ एनर्जी है, ठीक है। सबसे ज़्यादा अमाउंट किसके पास में है, प्लांट के पास में है। तो एक तरीके से क्या हम बोल सकते हैं कि एनर्जी, अ, जो है मिनिमम होती है कहाँ पे, जो, अ, हाईएस्ट trophic level है उसके पास मिनिमम एनर्जी है, और जो लोवेस्ट, अ, trophic level है मतलब कि प्लांट, उसके पास में क्या है, सबसे ज़्यादा एनर्जी है, ठीक है। हम बोल सकते हैं इसको, हम एक तरीके से ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन अगर हम दे दें इस तरीके से, ठीक है। सबसे ज़्यादा एनर्जी किसके पास है, प्लांट के पास है, हंड्रेड किलो कैलोरी। उसके बाद डियर के पास में और डियर से फिर लोअर में ट्रांसफ़र हो गई है। तो सबसे ज़्यादा जो एनर्जी है वो है प्लांट के पास में, मतलब, अ, लोवेस्ट trophic level के पास में, और सबसे कम है हाईएस्ट trophic level के पास में, ठीक है। इस तरीके से जो है एनर्जी का ट्रांसफ़र हो रहा है एक trophic level से दूसरे trophic level के अंदर, ठीक है। तो ये था pyramid ऑफ एनर्जी। साथ ही एक और चीज़ यहाँ पे आप नोट कर सकते हो कि जो एनर्जी है वो क्या है, मिनिमम है। आ, यहाँ पे मैं लिख दे रही हूँ, energy minimum at the highest trophic level, trophic level, ठीक है, and maximum at the lowest trophic level, ठीक है। लोवेस्ट trophic level में एनर्जी सबसे ज़्यादा है और हाईएस्ट trophic level में एनर्जी सबसे कम है, ये आप साथ में नोट कर लेना। एक और चीज़ जो है वो है pyramid ऑफ एनर्जी हमेशा कैसा आपको दिखाई दे रहा है, ये एक हमेशा अपराइट होता है, ठीक है, अपराइट या बोल सकते हो वर्टिकल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए कि जो pyramid ऑफ एनर्जी हमेशा क्या होता है, वर्टिकल होता है, वर्टिकल एंड अपराइट, सीधा होता है हमेशा, ठीक है। इस तरीके से आप इसको नोट कर लीजिए एक बार। नेक्स्ट है पिरामिड ऑफ नंबर, ठीक है। पिरामिड ऑफ नंबर में क्या होता है, शोज द पॉपुलेशन और number of organism in each trophic level, ठीक है। एक पर्टिकुलर trophic level में कितने नंबर ऑफ इंडिविजुअल या कितने ऑर्गेनिज्म या कितनी पॉपुलेशन प्रेजेंट है, ये हमें किससे पता चलता है, पिरामिड ऑफ नंबर से, ठीक है। अब यहाँ पे हमें दो तरीके की इकोसिस्टम के ecological pyramid जो है वो डिस्कस करने हैं। पहला है ग्रासलैंड इकोसिस्टम, दूसरा है पैरासिटिक इकोसिस्टम, ठीक है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे ग्रासलैंड इकोसिस्टम में क्या होता है। यहाँ पे क्या है, प्रोड्यूसर, मानी हमने एग्जांपल लिया है ग्रास, ठीक है। ग्रास को कंज्यूम करने वाला है ग्रास होपर, ठीक है। नंबर ऑफ ग्रास कितना होगा, ज़्यादा होगा, यहाँ पे ग्रास जो है ज़्यादा प्रेजेंट है। ग्रास को कंज्यूम करने वाला ग्रास का जो नंबर है वो कम है किससे, ग्रास से। वहीं पे जो ग्रास होपर को कंज्यूम करने वाला है फ्रॉग, फ्रॉग का नंबर जो है कम है किससे, ग्रास होपर से। वहीं पे फ्रॉग को कौन कंज्यूम कर रहा है, स्नेक, मतलब जो स्नेक का नंबर है वो कम है किससे, फ्रॉग से। तो इस वजह से हमें जो ग्राफ मिल रहा है यहाँ पे वो कैसा है, वर्टिकल है और अपराइट है, ठीक है। तो नीचे से कैसा है, वाइड है, ऊपर से नैरो होता चला गया। कहने का मतलब ग्रास का नंबर ज़्यादा है और जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़े तो नंबर ऑफ इंडिविजुअल कम होते चले गए, ठीक है। तो जो ग्राफ हमारे सामने बन के आ रहा है वो है वर्टिकल और अपराइट। दूसरी तरफ है पैरासिटिक इकोसिस्टम। इसमें क्या होता है, फॉर एग्जांपल एक ट्री है, ठीक है, नंबर ऑफ ट्री कितना है, वन। वहीं पे एक ट्री के ऊपर कितने जो है बर्ड रह सकते हैं, बहुत सारे, फाइव रह सकते हैं, टेन रह सकते हैं, एक से लेकिन ज़्यादा ही होंगे, ठीक है। तो ट्री यहाँ पे वन है, number of tree only one, bird उस पर ज़्यादा रह रहे हैं। फॉर एग्जांपल हमने पाँच ले लिया, फाइव बर्ड वहाँ पे रह रहे हैं। अब हर बर्ड के ऊपर अगर दो या तीन या चार या पाँच जितने भी पैरासाइट हैं कितने होंगे, बर्ड से ज़्यादा ही होंगे, ठीक है। तो मतलब बर्ड से ज़्यादा हो गया किसका नंबर, पैरासाइट का। अब पैरासाइट के ऊपर भी क्या है, हाइपर पैरासाइट है, ठीक है। तो कहने का मतलब number of tree only one, उसके बाद बढ़ते बढ़ते क्या वो जो बर्ड का नंबर है वो ज़्यादा है ट्री से, और बर्ड से भी ज़्यादा नंबर किसका, पैरासाइट से। तो यहाँ पर जो हमें मिल रहा है, जिस तरीके का ग्राफ हमें मिल रहा है वो कैसा है, इन्वर्टेड है, उल्टा है, ठीक है। तो पैरासिटिक इकोसिस्टम में याद रखिए जो ग्राफ हमें मिलता है, ठीक है, जिस तरीके का पिरामिड यहाँ पे बन रहा है वो कैसा होगा, हमेशा इन्वर्टेड होगा, ठीक है, नीचे की तरफ होगा। तो जो, आ, जो ये वाला trophic level है सबसे ज़्यादा क्या हमें दिखाई दे रहा है, ऊपर की तरफ वाइड है और नीचे की तरफ नैरो है, ठीक है। तो ये दो तरीके के जो हैं इकोसिस्टम में किस तरीके का ecological pyramid हमें देखने को मिलता है, इंपॉर्टेंट है, आप इसको साथ ही साथ में नोट करते जाइए।
नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं pyramid ऑफ biomass, ठीक है। Biomass is the total dry mass of one animal और plant species in a food chain और फूड वेब, ठीक है। pyramid of number में हमने क्या कंसिडर किया था कि एक trophic level में कितना नंबर या फिर कितना पॉपुलेशन प्रेजेंट है उस organism का। वहीं पे pyramid of biomass में हम क्या कंसिडर कर रहे हैं, मास कितना है, ठीक है, मास कितना है उस पर्टिकुलर organism का एक पर्टिकुलर, अ, trophic level के अंदर, ठीक है। A pyramid of biomass shows the biomass at each trophic level, ठीक है। तो ईच trophic level में कितना biomass प्रेजेंट है वो हम कंसिडर करने वाले हैं pyramid of biomass में। तो बेसिकली दो तरीके के pyramid हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, एक है टेरेस्ट्रियल ecosystem में, दूसरा है एक्वेटिक ecosystem में। तो सबसे पहले टेरेस्ट्रियल ecosystem में देख लेते हैं। कोई भी food chain या trophic level स्टार्ट कहाँ से होता है, प्रोड्यूसर से, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोड्यूसर क्या लिया है हमने, ग्रास। ग्रास को कंज्यूम कर रहा है रैबिट, रैबिट को कंज्यूम कर रहा है फॉक्स और फॉक्स को कंज्यूम कर रहा है टाइगर, ठीक है। अब जो biomass है किसका, ग्रास का, वो ज़्यादा है किससे, रैबिट यानी कि herbivores से। जितने भी herbivores हैं उससे जो biomass होता है ऑटोट्रोप्स का या प्रोड्यूसर का वो ज़्यादा होता है, ठीक है। अब प्रोड्यूसर का ये सॉरी जो प्राइमरी कंज्यूमर या बोलो herbivores का जो biomass होता है वो ज़्यादा है किससे, carnivores से, ठीक है। तो जो, अ, जिस तरीके का हमें ecological pyramid देखने को मिलता है टेरेस्ट्रियल ecosystem में कैसा है, अपराइट है या बोलो वर्टिकल है, ठीक है। तो सीधा या बोलो अपराइट या वर्टिकल तरीके का जो है हमें pyramid देखने को मिलता है किसमें, टेरेस्ट्रियल ecosystem में, ठीक है। क्योंकि जो ग्रास का biomass है ज़्यादा है herbivores से, herbivores का biomass क्या ज़्यादा है किससे, carnivores से। दूसरा है एक्वेटिक ecosystem में, ठीक है। यहाँ पे क्या है, फाइटोप्लैंक्टन जो कि एक तरीके का प्रोड्यूसर है किसमें, एक्वेटिक ecosystem में, ठीक है। तो एक्वेटिक ecosystem में, अ, प्रोड्यूसर क्या है, फाइटोप्लैंक्टन। फाइटोप्लैंक्टन को कौन कंज्यूम कर रहा है, जू प्लैंक्टन, जो कि छोटे-छोटे एनिमल्स प्रेजेंट होते हैं वहाँ पे एक्वेटिक सिस्टम में। जू प्लैंक्टन को कौन कंज्यूम कर रहा है, स्मॉल फिशेस, ठीक है। स्मॉल फिशेस को कौन कन्वर्ट, अ, कंज्यूम कर रहा है, लार्ज फिश, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है कि फाइटोप्लैंक्टन का जो biomass है वो सबसे कम है और जो लार्ज फिश यानी कि बड़ी-बड़ी, अ, शार्क ले लो या वे-, वेल देख लो, उनका जो मास ऑफकोर्स ज़्यादा है एज कंपेयर टू फाइटोप्लैंक्टन। तो यहाँ पे जिस तरीके का pyramid है कैसा है, वो इन्वर्टेड है। एक्वेटिक ecosystem में कैसा pyramid देखने को मिलेगा, इन्वर्टेड pyramid देखने को मिलेगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे क्या है कि लार्ज फिशेस का जो biomass है ऑफकोर्स वो ज़्यादा है फाइटोप्लैंक्टन से, और जो बीच में रह जाते हैं जैसे कि स्मॉल फिशेस, उनका biomass, अ, ज़्यादा है किससे, जू प्लैंक्टन से, ठीक है। और जू प्लैंक्टन का biomass क्या है, ज़्यादा है फाइटोप्लैंक्टन से। तो ज-, एक्वेटिक ecosystem में इन्वर्टेड pyramid बन जाता है, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने देखा था ecological pyramid के बारे में, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video. I will see in the next one.